तो दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है track and play YouTube channel पे। और ये जो वीडियो है छोटा सा मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यकीन नहीं करोगे, जब से हेलो बॉक्स का सॉफ्टवेयर आया है GX6605S के लिए, तब से कितने भाई ये चीज बोल रहे हैं कि भाई मैंने गलती से सॉफ्टवेयर कर दिया, जबकि वो गलती नहीं होती। उनको बस एक साल का जो स्कैम बीच में इसका हवा फैलाया गया है या जा रहा है कि भाई एक साल का स्कैम मिल रहा है, इसमें ये चल रहा है वो चल रहा है, जो यूज कर रहा है उसी को पता है कि वो कितना अच्छा काम कर रहा है। पर चलो कोई दिक्कत नहीं है, जिसने यूज नहीं किया है उसको वो जल्दी है कि भाई मेरे पास ये डब्बा है तो उसमें कैसे ना कैसे करके वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लो मैं और देखूं कि कैसे ये और कौन कौन से सैटेलाइट काम कर रहे हैं, कौन कौन से चैनल चल रहे हैं। उस गलती की वजह से या उस इच्छुकता की वजह से हो क्या रहा है कि वो अपने डब्बे में ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हैं जो कि उसके डब्बे के लिए है ही नहीं। फ्रंट पैनल काम नहीं कर रहा है, Remote काम नहीं कर रहा है, उसके बाद ढूंढ रहे हैं उस बंदे को जिसकी वीडियो देख के उन्होंने वो सारी चीजें की थी। पर अब दिक्कत तो ये है कि लोगों को यहाँ पे खाली बेवकूफ बनाना आता है, बाकी किसी की हेल्प करना नहीं आती, जो कि कड़वा सच है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपकी जो दिली इच्छा या उत्सुकता जो है उसकी वजह से आपने हेलो बॉक्स का सॉफ्टवेयर आपने अपने डब्बे में इंस्टॉल कर लिया है गलती से या फिर अपनी मर्जी से, उसके बाद आपका ना तो फ्रंट पैनल काम करे ना तो आपका Remote काम करे, तो कैसे आप उसको कम से कम Remote को कैसे आप वर्किंग में ला सकते हैं बिना कोई और Remote यूज किए, बिना कोई लैपटॉप, बिना कोई कंप्यूटर, बिना कोई प्रोग्रामर या बिना कोई RS 232 यूज किए कैसे आप उस डब्बे में अपना Remote जो है वो चला सकते हैं। ठीक है, अब ये सबसे पहले मैं दिखाता चलूं, ये है आ, मेरे हाथ में पकड़ा है मैंने, ये है आ, इसका Pagariya का Remote. ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये काम भी प्रॉपर तरीके से कर रहा है। ठीक है, अब क्या करना है, मान लो कि ये वाला Remote यहाँ पे मैंने रख दिया, अब ये वाला Remote यहाँ पे मान लो कि मेरे डब्बे में काम नहीं कर रहा है। अब क्या करना है आपको, मैंने सॉफ्टवेयर कर लिया इंस्टॉल, मैंने बता दिया चाहे कोई सा भी डब्बा जिसमें आपने हेलो बॉक्स वाला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है, कोई सा भी डब्बा GX वाला, आपको क्या करना है, अगर आपका फ्रंट पैनल काम ना करे, Remote आपका काम ना करे और कोई बंदा आपकी हेल्प ना करे, तो क्या करना है आपको, कोई सा भी और Remote आपको ले लेना है। Pagariya का, Solid का, Wezone का, कोई सा भी MPG 4 डब्बे का सेटअप अपना Remote आपको ले लेना है मार्केट से, या फिर अगर आपको ना मिले तो इंडिपेंडेंट का ही Remote ले लो। मेरे केस में यहां पे मैं दिखा रहा हूं आपको, ये है इंडिपेंडेंट का Remote. तो मेरे केस में मेरे को और कोई MPG 4 का Remote नहीं मिला जिसको मैं खराब कर सकता हूं, खराब इन द सेंस कि मैं इस डब्बे के साथ उसको पेयर करने के लिए बेस कर सकता हूं, तो इसलिए मुझे इंडिपेंडेंट का ये Remote मिल गया। अब आपको क्या करना है, जैसे अभी देख सकते हैं यहां पे ये इंडिकेटर जल रहा है, मतलब ये काम कर रहा है, इसमें सेल्फ मैंने बैटरी वगैरह डाल के रखी है और काम कर रहा है। अब देखना यहां पे मैंने कुछ नहीं किया, खाली ओके वाला बटन इतने बार प्रेस किया और ये स्क्रीन पे मेरा Remote यहां पे आ गया। अब एक बार जरा होल्ड करना, मैं दोबारा डब्बा बंद करता हूं।
यार एक्चुअली मेरा एक हाथ में थोड़ी दिक्कत है इस वजह से, चलो कोई नहीं। ये Remote मैंने अपना डब्बा मैंने कर दिया यहाँ पे बंद, डब्बा हुआ दोबारा से ऑन। अब एक बार इसको प्रॉपरली पहले ऑन होने देते हैं, फिर देखते हैं कि क्या ये वाला मेथड आपके डब्बे में काम करेगा या नहीं करेगा, या क्या आप इंडिपेंडेंट वाला Remote अपने डब्बे में पेयर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ठीक है जी हाँ, हमारा वाईफाई यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है और एक मिनट, हाँ ये हो गया। अब ये है इंडिपेंडेंट वाला Remote. अब आपको क्या करना है, लेफ्ट और राइट वाले बटन जो हैं यहाँ पे इसको कंटिन्यूअसली प्रेस करना शुरू कर देना है। ठीक है, लेफ्ट राइट वाले बटन को कंटिन्यूअसली प्रेस करना शुरू कर देना है और देख सकते हैं जैसे ही आपकी स्क्रीन पे ये Remote बन के आ जाएगा, जो आप सामने देख सकते हैं Remote बन के आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा, तो आपको वो लेफ्ट और राइट वाले बटन जो आप प्रेस कर रहे थे वो आपको प्रेस करना बंद कर देना है। अब अब मान लो यहाँ पे सामने दिखा रहा है एक, अब यहाँ पे एक आपको तीन बार टाइप करना है, ये बता रहा हूं मैं, एक दो तीन, ठीक है। अब दो बता रहा है, एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है। अब चार को बता रहा है, अब पांच को बता रहा है, अब छह को बता रहा है, अब सात को बता रहा है, अब बता रहा है आठ को, उसके बाद नौ को, उसके बाद जीरो, उसके बाद ओके। अब ओके भी कर दिया, आपके लिए बता रहा है, डाउन के लिए बता रहा है, लेफ्ट के लिए बता रहा है, उसके बाद राइट के लिए बता रहा है, उसके बाद मेन्यू कहाँ गया, मेन्यू के लिए बता रहा है, उसके बाद एग्जिट कहाँ गया, एग्जिट के लिए बता रहा है, उसके बाद इन्फो, इन्फो कहाँ गया, इन, इन्फो का बटन नहीं है इसमें, चलो कोई बात नहीं। अब इन्फो का बटन नहीं है तो मैं क्या करूँगा, ये ईपीजी वाले बटन से ही इन्फो में कर दूंगा, ठीक है। ये इन्फो हो गया। उसके बाद सेट के बटन के लिए मैं ये लैन जो है, लैंग मतलब लैंग्वेज वाला बटन इस सबसे नीचे इसको कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद म्यूट वाला तो इसमें होगा ही होगा, म्यूट वाला भी हो गया। उसके बाद रेड कलर का बटन दबाने के लिए बोल रहा है, तो चलो रेड और ग्रीन और ये तो है ही है, रेड हो गया, उसके बाद ग्रीन हो गया, उसके बाद येलो हो गया, उसके बाद ब्लू हो गया। New I R study success. हमारा यहाँ पे इंडिपेंडेंट का Remote जो है वो हमने Solid के या G X double six zero five S जितने भी आपके हार्डवेयर हैं जिनमें आपने गलती से अपनी दिली इच्छा से इस सुकता से या उत्सुकता बोल सकते हैं उस चीज़ को, उससे अगर आपने हेलो बॉक्स का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया तो आपको अपने Remote को ऐसे पेयर कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे अगर मेन्यू का बटन दबाऊं तो देख सकते हैं यहाँ पे मेन्यू का बटन भी बिल्कुल काम कर रहा है। अप डाउन या लेफ्ट राइट करूं मैं तो बिल्कुल यहाँ पे सब कुछ काम कर रहा है बिना किसी टेंशन के, ठीक है। अगर मैं एग्जिट, मैंने ये बनाया था, एग्जिट कर दिया, उसके बाद मैं दोबारा से मेन्यू का बटन दबाता हूँ, आ, उसके बाद मैं कौन सा, हाँ एंटीना पे चला जाता हूँ और यहाँ पे देखता हूँ एक बार रेड कलर का बटन प्रेस करके, ये है रेड कलर का बटन, जी हाँ बिल्कुल हमारे यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन वाले बटन भी, और एक मिनट यार, कलर कॉम्बिनेशन वाले बटन भी और सारे का सारा Remote भी यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो काम कर रहा है। ऐसे अगर आपने गलती से अपने GX के डब्बे में सॉफ्टवेयर हेलो बॉक्स वाला इंस्टॉल कर लिया है तो आप इस मेथड से अगर उसमें Remote काम नहीं कर रहा है, फ्रंट पैनल को तो भूल जाओ, फ्रंट पैनल काम नहीं करेगा अगर वो नहीं कर रहा है तो, पर उसके बाद अगर आपका Remote काम नहीं कर रहा है तो जी हाँ आप इस मेथड से अपना Remote भी वर्किंग में वहां पे ला सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये वाला छोटा सा अपडेट आपको जरूर से पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर कर दें अपने सारे दोस्तों के साथ। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं, ये वीडियो देख रहे हैं, तो भाई चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल वाला आइकन आपको मिलेगा उसको भी जरूर प्रेस कर देना। मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।